गाइस अभी आप पास में जो पिक्चर देख पा रहे हो इसको बोलते हैं YouTube channel banner. जब भी कोई नया ऑडियंस आपका चैनल पे आके विजिट करते हैं तो सबसे पहले उसको जो नज़र आता है वो है YouTube channel banner. And इसी से वो थोड़ा बहुत आइडिया लगा लेते हैं कि आपका चैनल किस बारे में है, किस बारे में आप कंटेंट बनाते हो, कौन सा कौन सा बेनिफिट उसको मिलने वाले हैं अगर वो आपका चैनल को सब्सक्राइब करे तो। YouTube channel banner आपके चैनल के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ मैटर करते हैं। सो आज की इस वीडियो में हम लोग इसी के बारे में बात करेंगे कि कैसे आप अपना मोबाइल के मदद से एक प्रोफेशनल HD quality का channel banner बना सकते हो, वो भी बहुत ही आसानी से। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। एंड चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना एंड बेल आइकन को प्रेस करके ऑल को जरूर प्रेस कर लेना, ताकि हम लोग जब भी आपके लिए ऐसे कोई इन्फॉर्मेटिव कंटेंट अपलोड करें तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइस, एक प्रोफेशनल YouTube channel banner बनाने के लिए सबसे पहले आपको जो जरूरत पड़ेगा वो है एक एप्लीकेशन की। इसके लिए आपको प्ले स्टोर में जाना है एंड प्ले स्टोर में जाके इधर लिख के सर्च करना है pixel lab. पिक्सल नामक ऐप्स को इसको आपको डाउनलोड कर लेना है एंड इंस्टॉल कर लेना है। इसके बाद जो चीज़ आपको जरूरत पड़ेगा वो है YouTube channel banner template की। जी हाँ दोस्तों, एक टेम्पलेट की आपको बहुत ही ज़रूरत पड़ गई। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसके लिए आपको क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद इधर आके टाइप करना है YouTube channel banner template. उसके बाद इसको सर्च करना है। सर्च करने के बाद इस कुछ ऐसे ऑप्शन आपके पास आ जाएंगे। तो इधर आके आपको इस पिक्चर को YouTube channel banner का जो टेम्पलेट है इसको आपको डाउनलोड कर लेना है, डाउनलोड करके रख लेना है। इसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, मैं आपको सीधे ले चलता हूँ मोबाइल स्क्रीन पे एंड मोबाइल स्क्रीन पे मैं आपको बताता हूँ इसके बाद आपको कैसे कैसे आपको स्टेप बाय स्टेप एक प्रोफेशनल channel banner बनाना है।
ऑलराइट, अभी हम लोग आते हैं मोबाइल स्क्रीन पे और मोबाइल स्क्रीन पे आने के बाद आपको pixel lab ऐप्स को ओपन कर लेना है। ऐप्स को ओपन करने के बाद कुछ ऐसे इंटरफेस आपके पास देखने को मिलेंगे। तो इधर आके सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको एक ऑप्शन मिलेगा 3 डॉट का। तो 3 डॉट पे आके आपको क्लिक करना है। 3 डॉट पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद एक ऑप्शन मिलेगा इमेज साइज का। तो इधर आके इमेज साइज पे आप क्लिक करो। इमेज साइज पे क्लिक करने के बाद इधर आपके आपको कस्टम का ऑप्शन मिलेगा, इधर आके आप क्लिक कर लो। क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल कर लेना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको YouTube channel banner नाम का एक ऑप्शन आएगा, इस पे आके आपको क्लिक करना है। तो इस पर क्लिक करते ही आपका जो YouTube channel का बैनर का साइज है तो ये ऑटोमेटिक सेट हो जाएगा। इसके बाद आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद कुछ ऐसे ऑप्शन आपके पास शो हो जाएंगे। तो सबसे पहले आपको इस टेक्स्ट को डिलीट कर देना है। डिलीट करने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, ऊपर एक प्लस आइकन को देखने को मिल जाएंगे। तो प्लस आइकन पे जाके आप क्लिक कर लो। प्लस आइकन पे जाने के क्लिक करने के बाद आपको फ्रॉम गैलरी का एक ऑप्शन मिलेगा, इधर आके आपको क्लिक करना है। तो जैसे कि मैं फ्रॉम गैलरी पे क्लिक कर लिया हूँ, ये मेरे को सीधे मेरा गैलरी पे लेके आया है। तो इधर आके मैं एक बैकग्राउंड सिलेक्ट करके रखा हूँ, जो मैं डाउनलोड करके रखा हूँ, इसको मेरे को सेट करना है। तो जैसे कि मैं अभी डाउनलोड पे जाता हूँ। डाउनलोड पे जाने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि कौन सा पिक्चर मैं इधर लगाने वाला हूँ। तो जैसे कि मैं इस पिक्चर को अभी इधर सेट करने वाला हूँ, तो इस पिक्चर को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद आपको इधर आके साइज सिलेक्ट कर लेना है। साइज मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ।
एंड इसके बाद मैं इसको ओके कर देता हूँ। ओके करने के बाद थोड़ा सा आपको क्रॉप कर लेना है इसका साइज बराबर। आपको क्या करना पड़ेगा, इसके बाद आपको ऊपर जाना है। ऊपर इस तरीके का एक ऑप्शन मिलेगा, इधर आके आप क्लिक करो। क्लिक करने के बाद इधर आके आपको इसको लॉक कर देना है। लॉक इसीलिए मैं कर रहा हूँ ताकि ये इधर उधर ना हो जाए, हिले डुले ना। तो इसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, इसके बाद आपको फिर से प्लस आइकन पे क्लिक करना है। फिर से प्लस आइकन पे क्लिक करने के बाद आपको फ्रॉम गैलरी पे जाना है। फ्रॉम गैलरी पे जाने के बाद फिर से आपको डाउनलोड पे चले जाना है। तो डाउनलोड पे मैं एक टेम्पलेट डाउनलोड करके रखा हूँ, तो वीडियो के लास्ट में मैं आपको दिखाऊंगा कि वो टेम्पलेट आप कहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। तो इसके लिए आपको वीडियो को फुल देखना पड़ेगा, वीडियो को स्किप नहीं करना है। तो आप देख सकते हो इस तरीके का एक टेम्पलेट मैं डाउनलोड करके रखा हूँ, तो इसको मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद मेरे को फिर से इस राइट ऑप्शन पे क्लिक करना है। राइट ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा इसको क्रॉप कर लेना है, थोड़ा सा इसको बड़ा कर लेना है इसके साइज का। तो कुछ इस तरीके से मैं इसको सेट कर लेता हूँ। सेट करने के बाद आपको फिर से ऊपर के इस ऑप्शन को देखने को मिल जाएंगे, इस पर आके क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको फिर से लॉक कर देना है। Then आपको क्या करना पड़ेगा, इसके बाद आपको फिर से प्लस आइकन पे जाना है। प्लस आइकन पे जाने के बाद फिर से फ्रॉम गैलरी पे जाना है। फ्रॉम गैलरी पे जाने के बाद आपको फिर से अपना बैकग्राउंड को चूज़ कर लेना है। तो मैं एक बैकग्राउंड चूज़ कर लेता हूँ। अभी आप देख सकते हो एक बैकग्राउंड मैं चूज़ कर लेता हूँ। इस बैकग्राउंड को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद आपके पास कुछ ऐसे ऑप्शन आ जाएगा। फिर से आपको राइट को क्लिक करना है। राइट पे क्लिक करने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, इस बैकग्राउंड के साइज़ के साथ आपको इसको सेट कर लेना पड़ेगा। तो बैकग्राउंड को आपको सेट करना किस तरीके से है, आपका जो ये साइज़ आपको देखने को मिल रहा है, मैं जैसे कि मैं दिखा देता हूँ, ये जो साइज़ आपको दिख रहा है इसी में से आपको आपका YouTube channel banner को बनाना है, ताकि हर मोबाइल पे आपका YouTube channel banner सही तरीके से दिखे। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसके लिए आपको इस बैकग्राउंड को इधर आके कुछ इस तरीके से आपको सेट करना है। इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेना है। बड़ा करने के बाद इसको भी साइज को इस तरीके से सेट कर लेना है। सेट करने के बाद आपको फिर से ऊपर का ऑप्शन मिलेगा, फिर से आपको इधर आके लॉक कर देना है। तो अभी आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से हमारा पिक्चर सेट हो गया है। एंड आपको जो भी कुछ करना है, जो भी कुछ लगाना है, इसी में से करना है, इसके बाहर नहीं जाना है। तो सबसे पहले मैं अपना एक पिक्चर को इधर लगाऊंगा। तो सबसे पहले मैं फ्रॉम गैलरी पे चले जाता हूँ। फ्रॉम गैलरी पे जाने के बाद मैं अपना कोई भी एक पिक्चर को सिलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे कि मैं एक पिक्चर को सेट कर लेता हूँ। इस पिक्चर को मैं इधर लगाना चाहता हूँ, तो इस पिक्चर को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद आपको फिर से राइट पे जाना है। राइट पे क्लिक करने के बाद इसको थोड़ा सा रोटेट करके मैं इसके साथ सेट कर दूंगा। तो इसको थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ। छोटा करके, छोटा मैं इसलिए कर रहा हूँ ताकि इसके अंदर आ जाए। तो कुछ इस तरीके से मैं अपना पिक्चर को इस तरीके से सेट कर लूँगा। एंड सेट करने के बाद फिर से ऊपर पे क्लिक करना है, फिर से आपको इसको लॉक कर देना है।
इसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, इसके बाद आपको इधर अगर कुछ टेक्स्ट लिखना है तो इसके लिए आपको फिर से प्लस आइकॉन पे क्लिक करना है। प्लस आइकॉन पे क्लिक करने के बाद एक ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे टेक्स्ट का। तो टेक्स्ट पे आके आप क्लिक करो। टेक्स्ट पे आके आपको क्लिक करने के बाद आप अपना चैनल का नाम लिख सकते हो। तो मैं अभी अपना चैनल का नाम मैं इधर लिख दिया हूँ। इसके बाद इसको मेरे को थोड़ा सा कस्टमाइज़ करना है। कस्टमाइज़ करने के लिए क्या करना पड़ेगा, आपको नीचे ए का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इस पर आके क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल कर लेना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा AB font का। तो AB font पे आके आप क्लिक करो। क्लिक करने के बाद आप इसका स्टाइल को चेंज कर दो। तो इसको जैसे कि मैं इस स्टाइल को चेंज कर लेता हूँ एंड ओके कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से आपका चैनल का नाम ये भी अभी शो होने लग रहा है। तो इसको मैं बीच में सेट कर देता हूँ। इसके बाद मैं अगर चाहूँ तो इसका कलर को चेंज कर सकता हूँ। इसके लिए आपको थोड़ा सा फिर से ए पे क्लिक करके थोड़ा सा नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको फिर से कलर का एक ऑप्शन मिलेगा, कलर पे आके क्लिक करो। क्लिक करने के बाद आप इधर आके कोई भी कलर को सिलेक्ट करके इसका कलर चेंज कर सकते हो। इसके लिए आपको कलर को चूज़ कर लेना है। तो जैसे कि मैं येलो कलर को चूज़ कर लेता हूँ। इसके बाद मेरे को इस राइट ऑप्शन पर क्लिक कर देना है एंड उसके बाद मेरे को फिर से ऊपर इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फिर से मेरे को इसको लॉक कर देना है। इसके बाद मैं इधर कुछ इमोजीज, कुछ पिक्चर और डालना चाहता हूं ताकि मेरे चैनल के बारे में नए नए ऑडियंस को पता चले, उसको पता चले अगर कोई नया ऑडियंस आपका चैनल पे आ रहे हैं तो उसको पता चले कि उसको आपका चैनल पे क्या मिलने वाले हैं। तो जैसे कि मैं सोशल मीडिया का इन्फ्लुएंसर के हिसाब से काम कर रहा हूँ, सोशल मीडिया के बारे में बताना चाहता हूँ, तो मेरे को इधर सोशल मीडिया का कुछ लोगो लगाना ज़रूरी है। तो मैं कुछ सोशल मीडिया का लोगो अभी लगा लूँगा। इसके लिए आपको फिर से प्लस आइकन पर क्लिक करना है। प्लस आइकन पर क्लिक करने के बाद फिर से फ्रॉम गैलरी पे जाना है। फ्रॉम गैलरी पे जाने के बाद आपको आपका डाउनलोड का ऑप्शन पे चले जाना है। गैलरी पे आके सबसे पहले यूट्यूब का ही लोगो को सेट कर लेता हूँ। इसको मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसका PNG आप गूगल से आराम से डाउनलोड कर सकते हो। इसके बाद मेरे को इसको थोड़ा सा छोटा कर लेना है। छोटा करके मेरे को कुछ इस तरीके से सेट कर लेना। तो जैसे कि मैं इसको सेट कर लेता हूँ। तो मैं इस PNG को भी इधर सेट करना चाहता हूं, तो इस PNG को मैं सिलेक्ट कर लेता हूं। सिलेक्ट करने के बाद कुछ ऐसे ऑप्शन आपके देखने को मिल जाएंगे। तो इसको थोड़ा सा छोटा कर लेना है मेरे को। तो अभी आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से मैं अपना फेसबुक का लोगो भी इधर सेट कर दिया हूँ। इसके अलावा भी आप कोई भी पिक्चर इधर आके सेट कर सकते हो। फिर से मैं प्लस पे क्लिक करूँगा, प्लस पे क्लिक करूँगा, फिर ऐसे फ्रॉम गैलरी पे जाऊँगा, मैं इस पिक्चर को सेट कर लेता हूँ। तो इस पिक्चर को मेरे को थोड़ा सा छोटा कर लेना है, फिर से छोटा फिर से इस तरीके से छोटा करके मैं इधर आके सेट कर लेता हूँ। तो आप भी अपना चैनल का कैटेगरी के अनुसार कुछ इस तरीके से आपका चैनल के लिए एक प्रोफेशनल बैनर बना सकते हो। आपको यूट्यूब ऐप्स को ओपन कर लेना है। यूट्यूब ऐप्स को सबसे पहले मैं ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद आपको आपका चैनल का आइकॉन पे क्लिक करना है। इस आइकॉन पे क्लिक कर लो। क्लिक करने के बाद एक ऑप्शन मिलेगा your channel का। Your channel पे आप क्लिक कर लो। Your channel पे क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे आना है। नीचे एक पेंसिल का आइकॉन आपको देखने को मिल रहा है। तो आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से आपका channel banner शो होंगे। तो मैं अभी आपको इसको सेट करके दिखा देता हूँ। तो इस पेंसिल वाला आइकॉन पे आपको क्लिक करना है। पेंसिल आइकॉन पे क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरीके से ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। तो इस पे आके आपको क्लिक करना है। कैमरे का आइकॉन आपको देखने को मिलेगा, इस पे आके आप क्लिक करो। क्लिक करने के बाद आपको ऑप्शन मिलेगा take a photo, choose from your photos. तो चूज फ्रॉम your photos पे आप क्लिक कर लो। क्लिक करने के बाद आपको आपका pixel lab ऐप्स में चले जाना है एंड उस पर जाने के बाद आपको गैलरी पे जाना है एंड जो आप बनाए हो तो उसको सेट कर लेना है। सेट करने के बाद इसको थोड़ा सा दोनों उंगली से खींच के छोटा करके ऐसे सेट कर देना है। सेट करने के बाद आपको ऊपर ऑप्शन मिलेगा सेव का, सेव पे आप क्लिक कर लो। तो अभी ये मैं सेव पे क्लिक कर दिया हूँ। अभी ये सेट हो जाएगा, 1 से 2 सेकंड टाइम लगेंगे, अभी आप देख पाओगे। तो अभी आप देख सकते हो ये हमारा सेट हो गया है। तो मैं बैक में ले जाके आपको दिखाता हूँ कि आपका channel banner किस तरीके से शो होंगे। तो अभी आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से आपका चैनल का बैनर शो होने लग जाएंगे। तो कुछ इस तरीके से आप भी अपना यूट्यूब चैनल के लिए एक प्रोफेशनल HD quality का channel banner बना सकते हो, वो भी 5 मिनट के अंदर। तो इसके लिए आपको कुछ कंप्यूटर या फिर लैपटॉप का ज़रूरत नहीं है। तो उम्मीद है आपको इस वीडियो को पसंद है। वीडियो पसंद है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।